फ्ल्व फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल दोस्तों आज इस वीडियो में इस कंक्लूजन को समझेंगे तो चली सबसे पहले स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं स्टेटमेंट है हमार यहां पे सम लेक्स और पॉंड्स सम पॉंड्स और रिवर्स जो थोड़े से ponds हैं वो river भी है ठीक है तो यह हमने एक दूसरा साब बढ़ा दिया ponds औ रिवर का आपस में overlap कर दिया इसमें तो conclusion बन के नो river is a lake तो कोई भी river वो lake नहीं है तो यह तो इन्होंने कहा हैं के lake नहीं है लिक रिवर नहीं। है इन्होंने इन्होंने और एतना बह assignments है। हैं लिक हैं लrif लेटान टैडी को सकती है नहीं भी यूंठा हमें ऐसाथ में और तो रिवर और लेक का एंपस में Zus इस ना टैडी के साहए।юсь कि है। तो हो सकता जा आपस में भी overlap करें, हो सकता आपस में overlap ना करें, ठीक, तो ये सही भी है, गलत भी है, जो first वारी conclusion है, जो second conclusion है हमारी यहां पे, वो है, at least some rivers are lakes, at least some rivers are lakes, तो ये बोलें के थोड़ी सी जो river से वो lake है, पहली में बोलें नहीं है, दूसरी में बोलें है, तो ये भी same हो गया, ये हो भी सकते हैं, थोड़े से हो, और हो सकता के ना भी हो, तो इसमें, ये जो दोनों conclusion है, दोनों में से एक सही है, जा तो वो reverse जो lake का part है, जहां फिर reverse lake का पार्ट नहीं है तो इसका हमारा अंसर आ जाता है वान जिसमें लिखाओ इफ एदर कन्कुलूजन वान और कन्कुलूजन टू फॉलो और दोनों में से एक इसको फॉलो कर एक नहीं कर रहा है तो अमीदे दोस्तों समझा गया है आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जेहिन